हेलो फ्रेंड्स गीता नेगी की दुनिया में आपका स्वागत है सबसे पहले तो जन्मास्ट में कि आप सभी को बहुत बहुत बधाई और शुप काम नहीं भगवान की आप सब पे किरपा बनी रहे आज मैं अजवाइन प्लांट के बारे में आपके बताना चाहती हूँ जो की बहुत ही बेनिफिशिल है हमारे हेल्थ के लिए और ये देखिए ये है वो अजवाइन का प्लांट ये मेरे पास दो साल से ये प्लांट है बहुत ही बेनिफिशिल प्लांट है ये इसको Mexican Mint भी बोलते हैं, नरसरी में आप Maxime and Mint मत बोलेगा, तो वो दे नहीं पाएगा आपको, इसको अजवेन प्लांट से ही जाना जाता है इंडिया में, तो यह बहुती फ्लेशी इसकी लीफ्स होती है, इसमें पानी भरा होता है, तो इस प्लांट को ज्यादा पानी भी नह प्लांट है, पेट में गैस बन रही है, या पेट दर्द है, या अपज है, तो इस प्लांट की दो पतियां आप चबा लीजिए, तो बहुती अराम मिलता है, यह देखी, इसको मैं मसल के दिखा रही है, इसमें कितना पानी भरा हुआ है, यह देखी, कितना पानी है, इसमे आज मैं इसको प्रपगेट भी करके दिखाऊंगे आपको और यह देखिए यह मैंने इसकी जड़े ज्यादा डीप नहीं जाती है तो इसको चोटे-चोटे अंगर के नए प्लांट बना लूँ आज मैं इसकी कटिंग करूंगी यह देखिए यह मैंने कट किया इसको तो हलका सा कट करो अब फट टूड़ जाती है इसके नीचे की दो लीप सट आ देना और मिट्टी में इंसट कर दीजिए तो बस आपका प्लांट लग गया एक हफते अन्यक्ति में जो पानी दिया है बस उतना ही देना उसके बाद उसको पानी नहीं देना आपको और एक ऐसी सब्सट ब्राइट संलाइट की तरफ रख देना लगकुल अंधेरे में मत रखना नहीं तो यह प्लांट ग्रों निकर पाएगा यह प्लांट किया कोई भी प्ला यह एक साथ देखाना मुश्किल हो रहा है मेरे लिए यह देखे मैंने दूसरी भी स्टेम कटी और इसको भी हां डाल दिया यह देखे बस आपका प्लांट लग गया एक हफते बाद आप देखेंगे इसमें रूट आगे नई नई ग्रोथ होने लगी है तो समझो आपका प्ल पाती रहते हैं और अपना गार्डन का काम करती रहती हूं इसके बहुत ही बेनिफिशिल है इपना इम्मिनुटी बूस्टर है अस्थमा में बहुत रिलीफ देता है अगर आपको फीवर है तो उसको रिड्यूस करने के लिए आप इसका काड़ा बनाई है थैंक्यू झाल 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 झाल